और जिसे कहते हैं घर भी और सारी चीजे इन मद्दाताओं के बीच में थी तो ऐसी इस्तितना बसुंदरा भले साइड लाइन कर दी गई थी लेकि कहीं न कहीं बसुंदरा को पूरी तरीके से चुदाव से दूर रखा गया ऐसा भी नहीं रहा कई मंचों पर हमें वो नजर लोगों के बीच जाकर वन टूवर वहां पर चुना परचार करती हैं नजर आई संज़जी डबल इंजन से आगे बढ़ते हैं बात हम ट्रिपल इंजन की करते हैं बीजेपी के पास ऐसा नहीं कि केंद्रिन नेत्रत और हर राज में जहां पर चुना हो रहा है वहां का नेत एक ऐसा मॉडल असापित किया है जिसको हम रिप्रिजेंट कर सकते हैं अलग-अलग राज्यों में जाकर और वही योगी आधितनात की तरफ से किया गया आपको लग रहा है कि उसका भी इंपैक्ट दिख रहा है बिलकुल हमिज जी देखिए अगर हम बात करते हैं मॉडलो कि सारे लोग सारे पॉलिटिकल पाइटी अपना मॉडल बताते लेकिन मुझे ऐसा लगता है परसला मेरा वी हो सकता है कि जो उत्तर प्रदेश का मॉडल है वो मॉडल भी है उसके साथ एक्जाम्पल भी है देखिए ऐसा है कि लॉन ओर्डर की अगर हम चर्चा करें तो गया है उसकी अगर अप जीडीपी ग्रोथ की बात कर लीजिए उसमें बढ़ गया है सत्रा पर्तिशत अनेंप्लॉइमेंट रेट हुआ करता तो 2017 तक अभी चारद संब्सक्राइब तो कहीं ने की जो मॉडल है उसको दिख रहा है लोग महसूस कर रहे है तो जो बाहर के ल और 101 सीटों की रुजान में बीजेपी 54 सीट पर इस वक्त आगे चल रही है कॉंग्रेस पार्टी 45 सीटों पर और दो सीट पर अन्या आगे चल रहे है राजस्थान में बहुट कड़ा मुकाबला इस बार बताया गया था लेकिन शुरुवाती 101 सीटों की रुजान में तस् साफ होनी शुरू हो गई है हलाकि ये पोस्टल बैलिट की गिनिती है कुछ देर में इवियम भी खुल जाएगा और उसके बाद कई राउन की गिनिती होगी लेकिन अमुमन ऐसा देखा गया है कि 10 से 11 बजे तक तस्वीर बिल्कुल साफ हो जाती है अमेद और इस वक्त में आगे देखेंगी कि किस तरह से तस्वीर बदलती है लेकिन अगर अशोक गहलोत की बात की जाए या सचिन पाइलेट की बात की जाए बीजेपी की बात की जाए बीजेपी में भी देखा गया था कि इस बार किसी को चेहरा नहीं बनाया गया था लेकिन गहलोत की चेहरे कमलनाथ आगे चल रहे हैं, बुधिनीश शिवराज आगे चल रहे हैं, यानि दोनों मुख्यमंत्री का जो चहरा है, कॉंग्रेस और बीजेपी का दोनों अपनी सीटों से आगे चल रहे हैं, जो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, चिंदवाडा से कमलनाथ, उनका गड़ है चिंदवाडा, लगतार वहां से कई बार के विधायक रहे चुके हैं, और अब बुधिनीश शिवराज भी अपने गड़ में आगे चल रहे हैं, हम बात कर रहे थे मनराज गुजवर से कि किस तर से राजस्थान में इस वक्त राजनितिक कुथल पुथल द बता रही थी, कॉंग्रेस पार्टी ने वहां बैलेंस करने का बहुत परियास किया, और मैं आपको बता दू, टॉंक विधान सवा से सचिन पाइलेट विधायक हैं, टॉंक विधान सवा में चार सीटे हैं, वहां से तीन सीटें बीजेपी जीत रहे हैं, एक सीट शिरफ तो हम समझ पा रहे हैं कि सचिन पाइलेट का कितना involvement इस चुनाव में रहा है, सचिन पाइलेट को ये पता चल गया था कि राजस्तान में जब तक असो गलोध हैं, तब तक मुझे मुझे मुख्यमंत्री की सीट नहीं मिलेगी, और असो गलोध ने भी कॉंग्रेस के मुख् इनका गांधी के साथ सभाएं करकर एक मेसेज दिया है कि मैं कॉंग्रेस पार्टी के साथ हूँ, लेकिन सचिन पाइलेट पहले ही ये मान चुके हैं कि कॉंग्रेस पार्टी इस बार सता में नहीं हा रही है। गुजर समाज ने पिछली बार पूरी डेडिकेशन के साथ सचिन पाइलेट का साथ दिया और उनके मन में एक ही बात थी कि सचिन पाइलेट को कॉंग्रेस मुख्य मंत्री बनाएगी। लेकिन जब सचिन पाइलेट के साथ इस परकार का वेवार किया गया तो इस बार गु पाइलेट को अपने हाप में सीम प्रोजेक्ट किया गया था लेकिन अगर हम राजस्तान की राजनीति को देखे तो सचीन पाइलेट को मुख्यमंत्री कॉंग्रेस पार्टी नहीं बनाई गया अगर मानलो भावमत मिल भी जाता है आंकडों में बड़ा उलट फेर भी हो जात जो बात रखी गई है उसने राजस्तान के इस बैलेंसिंग किया है तो कहीं न कहीं अगर आपको लगता है कि जो व्यक्ति बार-बार अपनी योजनाओं के दम पर आला कमान के बिना किसी अच्छेप के चुनाओ लड़ रहा है वो अगर सता में आता है क्या मुख्यमंत्री बनने देगा किसी को पहले भी उन्होंने जो उनकी मिटिंग हुई जो विदायक दल की मिटिंग हुई उससे वहाँ पर आप्जरवर्स को वापिस लोटा दिया तो मुझे लगता नहीं लेकिन गुजर समाज इस बार भारते जनता पार्टी के साथ गया है और उसका हमें र और पियमोदी बार बार ही कहते हैं कि हमने अपना एक वोट बैंक डिवलप किया है ये वोट बैंक है लाभारती वोट बैंक क्या लाभारती वोट बैंक का इंपक्ट आपको दिख रहा है नहीं देखें निश्चित तोर पे जिस तरीके से अभी आपने देखा होगा कि पा जित बोटर और आद्वासी बोटर जो कांग्रेस का एक परमगाल बोटर हुआ करता है मंदपरेश राइस्तानों वो भातिन तरपार्टी के पास वापस हुआ है वहां से खिसका नहीं है और जाट और गुजर इन दोनों बोटों में जिस तरीके से बसुंद्रा का एक अपना जानकारी दे लेते हैं बड़ी खबर राजिस्तान में 115 सीटों का रुजान सामने आ गया है 62 सीटों पर बीजेपी आगे चल रही है 55 सीट ऐसी है जहाँ पर कॉंग्डिस आगे चल रही है और मध्यप्रदेश की बात करें तो यहाँ पर भी 139 सीटों का रुजान आ गया है 74 सीटों पर बीजेपी आगे है 55 सीट पर कॉंग्डिस आगे है और मध्यप्रदेश की भी हमने बात की तो प्रभाद जी लगातार जो जुड़े है हमारे साथ और लगातार वो अपनी बात रख भी रहे है प्रभाद जी अभी के टैली को लेकर आपका रियक्शन बहुत त से टैली बदल रही है और इसमें ज्यादा फादा बीजेपी को मिलता दिख रहा है लेकिन एक बात साफ है कि यहां पर बहुत आसानी से बीजेपी को फादा नहीं मिल रहा है यारे की बहुत तरफ देखने कि आपर शक्ता नहीं है मैं बहुत ओपिदेट हूँ मुझे मंद्रदेश के मद्दाताओं पर पूरा विश्वास है कमलाद सिंग को सुन रहे थे आप जुनका खेना है कि हमें मंद्रदेश के मंद्दाताओं पर पूरा भरोसा है जी और हम चुनाओ से पहले जो बात कह रहे थे उसी बात पर अभी भी कायम है सत्ता परिवर्तन हो रहा है हमारी सरकार बन रही है प्रबाजी जल्दी से अपने बात पूरी करें उसके बाद संजी जी के पास जाओंगा हाँ मैं यह कह रहाता देखिए हमेजी जिस तरीके से रहस्तान में हम कांग्रेस को कमजोर नहीं कह सकते हैं रहस्तान का चुनाओ परणा कुछ भी हो सकता है नेक टू नेक हो सकता है निर्दिली जो वहाँ बिधायक जीत के आएंगे उनके संपर्क में बसंद्रा भी कल से लगी हुई है और असोग गैरोत भी लगे हुए असोग गैरोत को जादूगर ऐसे ही नहीं कहा गया अगर असोग गैरोत वहाँ पे नेक टू नेक की इस्तित में आते हैं सरकार चलाने के बाद और रिवाज को तोड़ते हैं यह कोई बड़ी बार नहीं है यह सुरवाती रुजहान है हो सकता है कांग्रेस के लिए अच्छी खबर भी हो सकती है राहिस्तान से लेकिन जिस तरीके से अभी रुजहान देख रहे हैं पिछली बार में मद्रप्रदेश और राजस्तान में हमें यही देखने को मिला था यहां पर करीब-करीब आसपास ही रह गए थी दोनों पार्टिया लेकिन चुकि कॉंग्रेस पार्टी जादा बड़ी पार्टी थी इस वज़े से उनकी सरकार बनती है और अन्य विधायक को गर हम देखें तो बीजेपी 15 सीटों पर सिमट गई थी अभी की टैली बतारी कि बीजेपी 18 सीटों पर इस वक्त बड़ा बढ़त बनाए हुए एक प्रकार से कह सकते हैं कि बड़ा गेन है बीजेपी